शनी देव को न्याईकार देवता बताये गया है शनीवार का दिन शनी भगवान को समर्पित है इस दिन शनी भगवान की पूजा अर्चना के लिए सर्व श्रेष्ट माना जाता है शनीवार के दिन शनी भगवान की पूजा कर उन्हें प्रसंद किया जा सकता है और जिंदग पोट कचहरी के चक्कर में पड़े हैं तो शनिवार के दिन पीपल की 11 पत्ते लेकर उनकी माला बनाने और इस माला को किसी शनी मंदिर में जाकर शनी देव को अर्पित करते समय ओम श्रीम हीम शम शनिश्चराई नमः मंत्र का जाप करते रहें इससे आपकी समस्या दूर हो जाएगी अगर आपके व्यपार में तरक्की नहीं हो रही है तो किसी पीपल के पेड़ की साथ बार परिक्रमा करते हुए कच्चे सूथ के धागे को बांदे फिर परिक्रमा करते समय शनी देव को ध्यान करें इससे आप पर शनी देव की क्रपा बरसेगी अगर आप अपने दामपत्य जीवन को सुखमे बनाना चाहते हैं तो थोड़ा सा काला तिल लेकर शनी बार के दिन पीपल के पेड़ के पास बांदे उसके बाद पीपल की जड़ में पानी भी चड़ाएं अगर आपको नौकरी से जुड़ी समस्या है तो शनी बार को आप काला कोईला लेकर उसे बहते हुए जल में प्रवाहित कर दें फिर शम शनिश्चराई नमा मंत्र का जाप करें इससे आपकी नौकरी से जुड़ी समस्या समाप्त होगी और आमदेनी भी बढ़ेगी अगर आपकी घर में सुख सम्रिधी का वास नहीं है तो शनिवार की दिन एक लोटा जल ले, लोटे में थोड़ी सी चीनी डाल दे इस जल को पीपल के पेड़ की जड़ में अर्पित कर दे साथी ओम एम हीम श्रीम शनिश्चराई नमा मंत्र का जाप करते रहें इससे घर में सुख सम्रिधी का वास होगा इस तरह की कुछ उपाय कर आप अपने जीवन में आ रही विविन समस्याओं को समाप्त कर सकते हैं